जय श्री राम। बहुत स्वागत आपका आपके अपने बेहद खास कार्यक्रम में। मैं हूं आपके साथ आपका अपना आचार्य राज मिश्रा। 2023 में 17 जनवरी को शनि राशि परिवर्तन कर रहे हैं, जो कि आपकी राशि स्वामी हैं। आपकी राशि से अगली राशि यानी कुंभ पर जा रहे हैं। मेरे मकर राशि के प्यारे जातक जातिका, आप जानते हैं शनि का परिवर्तन हमारे आपके जीवन में बहुत परिवर्तन लेकर के आता है। शनि काल कहे जाते हैं, साधारण प्लैनेट नहीं है। इनका परिवर्तन हमारे आपके जीवन को पूरी तरह से बदल देता है। इस प्रकार का संकेत शनि के राशि परिवर्तन से कहीं ना कहीं देखा जाता है। आपके जीवन में इनके परिवर्तन से क्या इंपैक्ट पड़ेगा और पूरे वर्ष जो बृहस्पति का भी संयोग है, बृहस्पति परिवर्तित होंगे, अक्टूबर तक राहु भी रहेंगे, तो आखिर इन तीन चार प्लैनेट के परिवर्तन से क्या प्रभाव आपके जीवन पर पड़ेगा उसको बात करते हैं। शुरू में तो साढ़े साती का प्रभाव साहब रहेगा मकर राशि के लिए। सेकंड हाउस में साढ़े साती का प्रभाव तो खैर बाद में भी रहेगा, शुरू में सेकंड हाउस में ही, फर्स्ट हाउस में गोचर करेंगे, फिर सेकंड हाउस में गोचर करने चले जाएंगे, थर्ड हाउस में बृहस्पति रहेंगे, फोर्थ हाउस में आपके राहु गोचर करने वाले हैं। तो अगर हम पंचांग से स्पेशली बात करें कि पंचांग क्या कहता है आपके लिए, तो पंचांग कहता है कि 17 जनवरी से वर्षांत तक द्वितीय भाव में संचार करने से शनि के और चतुर्थ भाव में राहु की नीच दृष्टि, चतुर्थ भाव में जो है वो राहु रहेंगे, जहां पर नीचस दृष्टि रहेगी, जिससे वृथा दौड़, वृथा मतलब बेकार के दौड़ धूप, खर्च अधिक, मानसिक अशांति और जो हम दिल में सोचे उस कार्य को ना बनने दे, इस प्रकार के संयोग है। 14 जनवरी से 12 फरवरी पर इस राशि पर सूर्य संचार करने से आय कम, खर्च अधिक होने वाला है। 13 फरवरी से 14 मार्च के बीच मध्य द्वितीय भाव में सूर्य शनि योग होने से निकट बंधुओं के साथ मतभेद, तकरार के हालात बनेंगे। 17 मार्च से 9 मई तक मंगल की अष्टम दृष्टि रहने से क्रोध अत्यधिक उत्पन्न होगा, इसको ध्यान रखिएगा, उत्तेजना अधिक रहेगी। 10 मई से 30 जून तक मंगल की स्वच्छ दृष्टि होने से अत्यधिक संघर्ष के बाद आय के साधन बनते रहेंगे। लेकिन 3 अक्टूबर से 16 नवंबर तक मंगल की पुनः उच्च दृष्टि रहने से भाग्य में वृद्धि होगा, नए लोगों से मेल मिलाप होगा, प्रसन्नता अधिक रहेगी, आर्थिक परिस्थितियां सुंदर होगी, आप जीवन में सफलता को प्राप्त कर पाएंगे। उपाय क्या करना चाहिए? वर्ष भर शनिवार को सरसों के तेल में चेहरा देख करके आपको तेल दान करना चाहिए। सायंकाल में शनि के बीज मंत्र ओम प्राम प्रीम प्रौम शाह शनये नमः, इस मंत्र का श्रद्धापूर्वक आपको जप करना चाहिए। और उसके साथ प्रत्येक शनिवार को अगर संभव हो तो काले गाय की, जो काले वर्ण की गाय है उसको चारा खिलाना आपके लिए फायदेमंद होगा। अन्य जानकारी के लिए आप मुझे कॉल कर सकते हैं। जय श्री राम। बहुत धन्यवाद।